नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। आज हम आपकी मुलाकात कराएंगे एक नवजात शिशु से, प्रियासी से, जो इस समय जीवन और मौत के बीच संघर्ष करते हुए कटघरे में खड़ा कर रही है हमारी और आपकी चुनी हुई सरकारों को। पूछ रही है बहुत ही बुनियादी सवाल। प्रियासी और प्रियासी जैसे लाखों बच्चियां और बच्चे पूछ रहे हैं सीधा सवाल कि जिस समय देश अभूतपूर्व संकट से गुजर रहा है, मानव त्रासदियां हैं चारों तरफ, उस समय कैसे देश की सरकारें, राज्य सरकारें जश्न का माहौल बना रही हैं। वे पूछ रहे हैं कि किस तरह से, चाहे वो देश की राजधानी दिल्ली हो, बिहार हो, MADHYA PRADEsh हो, कहीं पर भी किस तरह से मनाया जा रहा है MODI सरकार का दूसरा कार्यकाल पूरा होने का जश्न, किस तरह से फूका जा रहा है चुनावी बिगुल, चाहे वो गृह मंत्री और पूर्व भाजपा के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे AMIT SHAH कर रहे हों, अलग अलग जगह वर्चुअल रैलियां कर रहे हों, या फिर दिल्ली में भाजपा के जो अध्यक्ष बने हैं वे गली गली मोहल्ले मोहल्ले जाकर MODI सरकार ने क्या क्या उपलब्धियां हासिल की इसके पर्चे बांट रहे हैं, या फिर MADHYA PRADEsh जहां की प्रियासी है वहां के मुख्यमंत्री बड़बोलेपन में यह दावा कर रहे हैं कि किस तरह से सरकार गिराने और बनाने का खेल कोरोना काल में चल रहा था। ठीक उसी काल में जब प्रियासी की मां को जो बुनियादी अधिकार था, जब वह गर्भवती थी, जो उनको भोजन मिलना चाहिए था, जो सुविधाएं मिलनी चाहिए थी, उन सब से उन्हें महरूम किया गया। वजह सियासी खेल, सरकार बनाने गिराने की उठापटक जो चल रही थी, इसमें लाखों लाख लोगों के जो अधिकार थे उनका हनन किया गया। आइए चलते हैं, मिलते हैं प्रियासी से, उसके माता पिता से। आप भी सोच रहे होंगे कि अचानक हम प्रियासी का जिक्र क्यों कर रहे हैं, तो यहां हम आपको बता दें कि प्रियासी अकेले ही नहीं है। जो विश्व की सबसे प्रसिद्ध स्वास्थ्य पत्रिका है लैंसेट, उसके अनुसार अगले छह महीने भारत के बच्चों और गर्भवती महिलाओं पर बहुत ही जानलेवा साबित होने वाले हैं। इस अनुमान के मुताबिक कोरोना का जो संकट है और जो स्वास्थ्य सेवाओं का यहाँ हालचाल है, उसकी वजह से हर महीने पचास हजार से ज्यादा बच्चे मारे जाने वाले हैं। छह महीनों के भीतर करीब पंद्रह हजार तक की गर्भवती महिलाओं की मौत होने की आशंका बताई जा रही है। और यह सब इसलिए हो रहा है कि हमारी सरकारों को जो बुनियादी स्वास्थ्य सेवाएं देनी चाहिए थीं उसके प्रति वे पूरी तरह से उदासीन हैं। और ये कोई अनदेखी बात नहीं है। हम जानते हैं कि रोज ही खबरें आ रही हैं कि किस तरह से जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं वे अस्पताल और अस्पताल और अस्पताल का चक्कर लगा रही हैं। हम देख रहे हैं कि किस तरह से उनकी कोख में पनपने वाला बच्चा दम तोड़ दे रहा है, माएं मारी जा रही हैं और कहीं से भी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। ये सारी खबरें देखकर हम और आप दुखी जरूर हो जाते हैं, आंखें नम जरूर हो जाती हैं, लेकिन हमें गुस्सा नहीं चढ़ता। हमें गुस्सा इसलिए भी नहीं चढ़ता क्योंकि हमें लगता है कि कुछ किया नहीं जा सकता, जबकि सच ये है कि सरकारों को इन भारतीय नागरिकों को बचाने के लिए बहुत कुछ किया जाना चाहिए था, वे कर सकती थी, लेकिन उन्होंने किया नहीं। यह सवाल बेहद जरूरी है और यही सवाल प्रियासी का जो पूरा का पूरा मामला है हमारे और आपके सामने पेश करता है। हमने प्रियासी के मामले में डिटेल जानने के लिए, विस्तृत जानकारी जानने के लिए बात की सचिन जैन से, जो भोपाल में एक बहुत ही अहम संस्था चलाते हैं, विकास संवाद, जो पिछले कुछ समय से बाल कुपोषण के बारे में, गर्भवती महिलाओं के बारे में, उनके अधिकारों के बारे में काम कर रही है। पत्रकारिता में किस तरह से जन सरोकार वाली पत्रकारिता की जा सकती है, इसको लेकर लंबे प्रयास, लंबे प्रयोग सचिन ने किए हैं। सचिन ने ही सबसे पहले प्रियासी की फोटो को सोशल मीडिया पे डाला था। ये कहते हुए डाला था कि पता नहीं यह फोटो डालनी चाहिए कि नहीं, लेकिन मैं बताना चाहता हूं कि यह फोटो इस भारत की हकीकत है और हम भी आपके साथ यह फोटो शुरू से लेकर आखिरी तक शेयर करेंगे, क्योंकि यह कोरोना काल की, लॉकडाउन काल की, MODI काल के दूसरे साल का पहले जश्न की सबसे अहम फोटो है प्रियासी, जो बताती है कि भारत में गरीब के बच्चे किस तरह से कुपोषित हैं और कुपोषित बच्चों को किस तरह से इलाज से महरूम किया जा रहा है। आइए सुनते हैं सचिन क्या बताना चाहते हैं हमें।
हमको परसों शाम को एक जानकारी मिली इस बच्ची के बारे में, जो कि एक अंसरा गांव की एक छोटी बच्ची है जिसका जन्म इक्कीस मई को हुआ था।
और जन्म के समय ही ये बहुत कम वजन की थी, बहुत कमजोर बच्ची थी और घर में इसका जन्म हुआ। कोविड के समय पे सबसे बड़ी चुनौती ये हुई है कि पूरा हमारा जो हेल्थ सिस्टम है वो कोविड के रिस्पॉन्स में लग गया। आ, मुझे पता नहीं कि वास्तव में उसको हमको ये कहना चाहिए कि वो कोविड के रिस्पॉन्स में लगा है या कोविड के नाम पर पूरा सिस्टम जो है वो एक तरीके से सुन्न अवस्था में चला गया है, खुद निश्चेतना में चला गया है। तो ये जो डिलीवरीज हैं वो घर पे हो रही हैं। इस बच्ची का जन्म भी इक्कीस मई को घर में हुआ। कम वजन की बच्ची थी, गंभीर स्थिति में थी। इन्हों इसके परिजनों ने, ये एक कोल आदिवासी परिवार है, इन्होंने कोशिश की कि इस बच्ची का तत्काल कहीं से जांच हो सके और इसका उपचार शुरू हो सके ताकि इसका जीवन सुरक्षित किया जाए। लेकिन इसको तीन दिन तक कोई एम्बुलेंस अवेलेबल नहीं हुई और जिससे ये लेकर के इस बच्ची को अस्पताल तक जा सके। आखिर में छब्बीस तारीख को इन्होंने किसी तरीके से पैसे की व्यवस्था की और उसके बाद चार हजार रुपए की व्यवस्था करने के बाद एक निजी वाहन करके ये अस्सी किलोमीटर दूर जिला मुख्यालय गए, संजय गांधी अस्पताल गए, जो कि जिले का सबसे बड़ा अस्पताल है। लेकिन वहां पर बहुत एक तरीके से हम ये कहें कि एक जो संवेदना के साथ और समानुभूति के साथ इस मामले को देखा जाना चाहिए था वो नहीं देखा गया और एक तरीके से टाल दिया गया और ये कहा गया कि ये बच्ची बहुत गंभीर अवस्था में है, इसका खून खराब हो गया है, इसका खून बदलने की जरूरत पड़ेगी, आप लोग इलाज नहीं करा पाएंगे, और ये कह करके उनके परिजनों को वहां से वापस भेज दिया गया। तो मेरा
एक तरह से उन लोगों ने ये मान लिया था कि इस बच्ची को नहीं बचाया जा सकता और इस बच्ची के इलाज में कोई भी उन्होंने पहल नहीं की थी।
नहीं की, ये बहुत साफ तौर पर इसमें दिखाई दिया। तो इससे एक बात ये समझ में आई कि एक आदिवासी परिवार जो खुद इतना सजग था, जिसने स्थानीय स्तर पर भी इलाज की कोशिश की, पैसे की व्यवस्था की, जबकि दिहाड़ी मजदूर है परिवार, आ, आ, इसके बावजूद इन्होंने पैसे की व्यवस्था की और ये इलाज कराने इलाज कराने
बच्ची बच्ची को दिक, बच्ची बच्ची को दिक्कत क्या हो रही थी सचिन जब वो लेकर गए?
बच्ची का एक तो जन्म के समय एक तो काफी कम उसका वजन था, बहुत ही सीवियरली लो वेट बच्ची थी, और उसके साथ साथ उसकी नाभि से जो नेवल कॉर्ड होता है उससे उसका लगातार रक्त स्राव, ब्लीडिंग लगातार हो रहा था जन्म के समय से ही। तो अपने आप में उसको इमीडिएटली बहुत ही सीवियर एक तरीके से कंडीशन थी जिसको तत्काल इमरजेंसी मेडिकल सर्विसेज की जरूरत थी, लेकिन वो उसको प्रोवाइड नहीं किया गया। और इसके बाद वो लोग आखिरकार उस परिवार को वापस जाना पड़ा और वो वापस जाने के बाद उसकी स्थिति आप जरा कल्पना कीजिए कि छब्बीस सत्ताईस मई के बाद से लेकर के नौ जून तक लगातार वो ब्लीडिंग जारी रहा। इससे एक बात ये समझ में आई कि इसका उपचार हो सकता था, लेकिन हमारा जो स्वास्थ्य तंत्र है उसने उसको रिस्पॉन्ड नहीं किया। हमको जब सूचना मिली इसके बाद कल सुबह यानी कि दस तारीख को पूरी उसकी कोशिशें शुरू हुई सुबह पांच बजे से कि इसको तत्काल अस्पताल लेके जाया जाए। हमारे साथियों ने कल फिर कोशिश की कि एम्बुलेंस की व्यवस्था हो, लेकिन दो घंटे तक एम्बुलेंस की व्यवस्था नहीं हो पाई और उसके बाद फिर आखिरकार हमको जो है वो राज्य स्तर पर अधिकारियों से उसके बारे में बात करना पड़ा। फिर उन्होंने मैसेज करना शुरू किए, लेकिन तब भी जब गाड़ी व्यवस्था नहीं हुई तब हमने अपने स्तर से, अपने संस्था के स्तर पर गाड़ी की व्यवस्था करके उस बच्ची को अस्पताल पहुंचाने की प्रक्रिया शुरू की और फिर कल उसको दोपहर में Sanjay Gandhi medical college cum hospital जो Rewa का है उसमें फिर से उसको एडमिट कराया गया।
हमने कोशिश की Rewa पहुंचने की और इसमें हमारी मदद की राम नरेश जी ने। वे पहुंचे उस अस्पताल में जहां प्रियाशी एडमिट है, जहां उसका इलाज चल रहा है। हमने बात करने की कोशिश की प्रियाशी की मां शिव जानकी जी से और कोशिश की बात करने की मिथिलेश कोल से, जो उनके पिता हैं। ये दोनों आदिवासी समाज से आते हैं। उस समाज में इस समय भीषण गरीबी और कुपोषण है, जिसके ऊपर अनेक अध्ययन हो चुके हैं, अनेक बार सरकारों से गुहार लगाई जा चुकी है, लेकिन सरकारों ने पूरी तरह से अनदेखी कर रखी है। वहां पर किस तरह से इतनी मुश्किलों से प्रियासी का एडमिशन हुआ, उसे जो अस्पताल है वो दाखिला देने के लिए तैयार हुए। इसकी कहानी भी अपने आप में एक टेस्ट केस है कि जब गरीब आदिवासी अपने बच्ची की जान बचाने के लिए जाता है, उसके लिए चार हजार रुपए कर्ज लेता है, किसी अंधविश्वास में विश्वास नहीं करता, उस समय पूरा का पूरा सिस्टम उसे यह बताने पर मजबूर करता है कि तुम नहीं बचा सकते अपनी बच्ची को। एक गरीब होकर क्यों अपनी बच्ची पर इतना पैसा खर्च करना चाहते हो, और उसे वापस भेज देता है गांव ताकि बच्ची रक्तस्राव से मर जाए। लेकिन यहां देखिए, ये दोनों गरीब माता पिता हिम्मत नहीं छोड़ते, लगातार कोशिश करते रहते हैं, अस्पताल में दाखिला होता है और इसमें यह संस्था इनकी मदद करती है।
आपको कब पता चला कि आपके बच्चे को गंभीर बीमारी है?
तीन चार दिन की हुई तभी हमको पता चला कि हमारी बच्ची वो पूरी पीली पड़ गई थी।
अच्छा।
तो गाँव हम लोग सिरमौर ले उसको एम्बुलेंस को फ़ोन किए तो एम्बुलेंस नहीं आई, तो हम लोग अपने से गाड़ी करके गांव के लेकर आए चार हज़ार में।
हुँ, हुँ। हुँ। अच्छा। अच्छा। अच्छा, अच्छा। तो फिर इलाज हुआ?
फिर इलाज हुआ, यहाँ पास जांच किए, जब खून की जांच आई तो बोले कि खून की कमी है, इसका पूरा ब्लड निकालेंगे और इसको ब्लड चढ़ाएंगे।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो हमार हमारे हमसे ब्लड मांग रहे थे तो हम भी उस उसी गंभीर में थे, तो इसीलिए हम बोले कि हमारे पास व्यवस्था नहीं है।
हुँ। हुँ। अच्छा, अच्छा। हुँ, हुँ।
तो फिर हम अपने बच्ची को लेकर चले गए घर।
अच्छा, ठीक है। तो आपको जब पहला बच्चा हुआ था तो क्या आपको प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना का लाभ मिला उसमें?
नहीं मिला।
जब लेके आए तो अपना इलाज उलाज की वो भर्ती कराएं।
हम्म। हम्म।
जब भर्ती हुई थी तो हो गए उधर, जब अपना सैंपल में भेजे वो खून जांच की, जब खून जांच की सैंपल से उधर से जब रिपोर्ट आई तो बोले खून की कमी है, खून चढ़ाना पड़ेगा।
हम्म। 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 अच्छा।
अगर ये अपने पास व्यवस्था है तो खून की तो काम की वो करो, अगर नहीं है तो अपना मरीज लेके चले जाओ।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ सर ऐसे बोले थे, तो हम कहें ठीक है सर, हो गए, जब ऐसी बात है तो मेरे मरीज दे दो, हम लेके चले जाएंगे।
अच्छा, फिर क्या किया आप?
फिर इधर ले गए घर सर, तो उधर अपना थोड़ा दिखाएं अपना इधर डॉक्टर से, तो अपना थोड़ा बहुत इधर देखें, दवाई दर्पण किए तो कुछ आराम भी मिला बच्ची को।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसके बाद क्या हुआ, चौथे पाँचवें रोज़ क्या हुआ, उसकी बड़ी पकी थी, तो पकी थी तो वो क्या खुजली कर दिया, तो वो अपने चचरा उकल गया उसके बोड़री से, तो उसमें से ब्लेड चालू हो गया, तो वो ब्लेड क्या हुआ बंद होने नहीं लगा, तो वो मलहम पट्टी भी किया, मलहम पट्टी भी से नहीं बंद हो रहा था।
हम्म। अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
फिर इसके बाद रेनू दीदी मेरी मिली, साहब के साथ में जुड़ी हुई है, साहब लोग मिले तो इनसे मैं रेनू दीदी से बोला, रेनू दीदी अब हमारी मदद करो, बच्ची हमारी बहुत गंभीर में है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए बोले ठीक भैया करते हैं, हम फोटो खींच के साहब लोग भेजते हैं, तो साहब फिर हमारी बताएं वो करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए हमारी रेनू दीदी मदद की है, तो इसलिए हमारी इधर लेके आई हैं, भर्ती करा दी हैं।
अच्छा।
जिस समय हम बात कर रहे हैं आपसे, जिस समय आप यह देख रहे हैं, तब तक स्थिति क्या रहती है, प्रियासी जिंदा रह पाती हैं, नहीं रह पाती है, वह अलग बात है। लेकिन प्रियासी ने जो सवाल उठाया है वो बहुत अहम है, जिस पर ध्यान देना हमें और आपको बेहद जरूरी है। और अगर विश्व प्रसिद्ध लैंसेट पत्रिका यह सवाल उठा रही है कि पचास हजार से अधिक बच्चे मारे जाएंगे क्योंकि हमारा सिस्टम तैयार नहीं है, तो शायद इससे बड़ी खतरे की घंटी हमारे और आपके लिए कुछ नहीं हो सकती। अगर वह कह रहा है कि अगले छह महीने में पंद्रह हजार से अधिक गर्भवती महिलाएं दम तोड़ देंगी हमारे सिस्टम के लचर होने की वजह से, तो इससे बड़ा खतरा हमारे भविष्य की ओर कुछ नहीं हो सकता। सवाल जो बहुत अहम है, जो पूछा जाना चाहिए कि भारत में अभी भी जो कुपोषित बच्चे दुनिया भर के हैं उसके इक्कीस फीसदी भारत में हैं। दुनिया के सौ फीसदी कुपोषित बच्चों में से इक्कीस फीसदी भारत में हैं और अध्ययन के मुताबिक कोरोना और लॉकडाउन संकट की वजह से इनकी संख्या बढ़कर इकतीस दशमलव पांच फीसदी हो जाएगी। यानी देश में कुपोषित बच्चों की फौज बहुत बड़े पैमाने पे तैयार हो रही है और इसके प्रति सरकार पूरी तरह से आंखें मूंदी हुई है। जिस समय हम आपसे बात कर रहे हैं वह Rewa के संजय गांधी अस्पताल में आई सी यू में हैं, उनका इलाज शुरू हो गया है, लेकिन उनकी तरह जो लाखों बच्चे इस समय इलाज के अभाव में दम तोड़ने के कगार पर खड़े हुए हैं, उनके लिए हमें और आपको बोलना पड़ेगा। यह हमारा हक है। अक्सर हम ऐसी तमाम घटनाओं पर रो तो लेते हैं, दुखी तो हो जाते हैं, लेकिन इसे एक मजबूत सवाल के तौर पे नहीं पेश करते। हम ये सवाल नहीं उठाते कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। कोरोना काल, लॉकडाउन काल ने जिस तरह से बर्बर मौतों को देखा है, सरकारी उपेक्षा को देखा है, इससे हमें और आपको गुस्सा चढ़ना चाहिए था, भारतीय नागरिकों को सवाल उठाना चाहिए था और शायद प्रियासी की यह घटना इसी तरह का एक सवाल हमारे सामने पेश कर रही है। और साथ ही यह समझना भी बहुत जरूरी है कि हमारी सरकारों के पास पैसे की कमी नहीं है, पैसे की कमी कहीं पर भी नहीं है, पैसा खर्च करने की इच्छा नहीं है। वरना देखिए ना, लॉकडाउन में कितनी भयानक आर्थिक आपदा आई, कितनी जबरदस्त मंदी है, लेकिन खबरें बन रही हैं कि राम मंदिर का भव्य दिव्य निर्माण होगा, किस दिन शिलान्यास होगा, इसे लेकर ही भारतीय जनता को आह्लादित किया जा रहा है, मानो उसी से पेट भर जाएगा। और नहीं हुआ तो वर्चुअल रैलियां चल रही हैं, घर घर, गली गली, मोहल्ले मोहल्ले सरकार का प्रचार प्रसार किया जा रहा है। जरूरत यह है कि यह प्रचार जब हम तक और आप तक पहुंचे, तब हम उनसे सवाल पूछें कि हमारे जिंदा रहने के हक का क्या हुआ। तमाम भारतीय नागरिक जो इस समय भीषण आपदा को झेल रहे हैं, वे एक राजनीतिक सवाल है और यह राजनीतिक सवाल हम और आप उठाते रहेंगे। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए खोज खबर, ताकि सच को जिंदा रखने और सच को सच की तरह पेश करने का हमारा हौसला बना रहे। शुक्रिया।